हालो दियर स्टुदेंट्स तो आर जैसे ही पेटेजी शुरू कर रहे हैं हाल साथा बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है याट इस सूपर पोजीशन प्रिंसिपल प्रिंसिपल जड़ा है वो पर जैसे डिसकस करांगे कूलम लॉदे बेस्टे होते हैं तो आज़र साथा टॉपिक है भी डेजी डाट इस सूपर पोजीशन प्रिंसिपल प्रिंसिपल तो बच्चे सूपर पोजीशन प्रिंसिपल की होंदा है इन्हें में सान पता है असी पढ़या होया पहला भी प्लस बान चैसी पढ़ते हैं इसी वेव्ज दे विच के जदो भी दो या दो तो वद वेव्ज जड़िया हैं मीडियम चे ट्रेबल कर दियाने द फोर्स असी की पढ़ी है कि सादे कुल दो चार्ज जिसने दाट इस से क्यू वन अड क्यू तो उना च्चे डिस्टेंस अवेटे दी आर फ्री स्पेस पहे ने देन उना विच फोर्स की होएगी अकॉर्डिंग तो कूलंब लॉब हादी दासारा गोई की होएगी थी फोर् फोर्स पाई अपसालन नौट बच्चे क्यू वन क्यू टू डिवाइड़ बाई आर स्कॉर्स तो यह फोर्स जेड़ी है बटे जी असी पढ़ दें सो फोर्स एक सादे कुल वेक्टर कॉंटिटी है अगर असी देखे जितनी फोर्स क्यू वन क्यू टू दे होते लगा रह है तो दा फोर्स इस विचार इक्वल एंड ऑपसेट उन्ता अनू मल्टिपल च कोश्चन आ गया यह पांच कूलम दा चार्ज है छे कूलम दा चार्ज जादा सो केड़ा ज्यादा फोर्स लगा रहा है फोर्स विल भी इक्वल इन रिशो बान रिशो बान तो मेरे बच्च तो पहला था एक गाल समझो असी इसनों लिख साने फ बान टू फ बान टू मीन फोर्स ओन वान डिव दू टू टू एन दिस वान बाई फोर पाई पसाल नोट क्यू एक वेक्टर कॉंटिटी तो वेक्टर कॉंटिटी का मतलब क्या है कि इसका एक प्रॉपर डारेक्शन हो Now, we are going to start with this superposition principle तो बच्चो मेरे को N charges ने, we have N charges, 1 charge, 2 charge, 3 charge, 4 charge, 5 charge, so suppose करो this is N charges So, there are N charges which are placed in free space, like say this is Q1, this is Q2, this is Q3, this is Q4, this is Q5 and this is Q6 So, QN say, say N charges एक एक space से विच बटेरी को इंटरेक्ट कर रहेने, तो असी की करना है, असी एक particular charge A3 एक छोटा जया charge है, A3 पो लुपापा है, जिस दे होते हैं असी बटेरी कड़नी है, force like say Q0 So, Q0 इस charge जीरे होते हैं, इस सारे charges force लगा रहेने, असी net force कड़नी है, इस particular charge ते And that will be according to superposition principle, कड़ा principle बढ़ा, superposition principle So, बिल्कुल ते आनल देखो बटेजी, जे मैं कमा, के एत्थों दी एत्थे दा के distance, suppose करो, this is R, this is R, that is not 1, distance of Q0 from Q1, R0 1, एरा distance केना होएगा, R0 2, एरा distance केना होएगा, R03, एरा distance से केना होएगा, R04, एरा distance केना होएगा, R05, एरा distance केना होएगा, R05, एरा distance केना होएगा, R इपेटी पेट एब पॉजिटीव और नेगेटिव थैसे डार कोई गया चे के एक भी पॉजिटिव चार्ज है, then भी पॉजिटिव है आउटसाइड, this is F0 2, similarly अगर यह नेगटिव चार्ज है बच्चे, इसका फोर्स इस डारेक्शन में होगा, that is F F0 बच्चे 3 and similarly, अगर यह स्पोस करो पॉजिटिव चार्ज है, तो इसका फोर्स भी बहर की और होगा, that is equal to F0 N तो बच्चे, एक चार्ज होते सारे चार्जेस फोर्स लगा रहे ने and जड़ी net force है, अज़ी हो calculate करांगे and according to superposition principle, what will be the net force? तो according to superposition principle, the net force on this charge Q0, अज़ी इस तो लेक्सा आज़ी है F0 and that will be equal to battery F0 1 that is force on not due to 1 plus force on not due to 2 plus soon up to battery force on not due to N, तो आज़ी सारिया forces दा वेक्टर साम काड़ा मांगे ज़ी वेक्टर साम काड़ा मांगे that is called as superposition principle, तो बिलकुल simple है, तो बच्चे superposition principle किया है, if there are large number of charges interacting in space, then the net force on a particular charge is vector thumb, काड़ा हम बच्चे, वेक्टर साम, अलजबरीक नहीं लिखना, it is vector thumb of all the forces exerted by the individual charges, तो एज ज़ी पढ़ांगे, तो नुमेरिकल बहुत इंपोर्टन in our this lecture, okay बटाजी, तो बिलकुल ते आन्दे, नाल, stay connected, okay, now we have three charges placed on the vertices of a triangle एक एको लिखना, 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 of a triangle that is a b c दे होते 10 5 and minus 10 बाटे जी side दे रखिया है is the 5 centimeter सभी sides जो है वो equal होती है तो this is 5 centimeter you are given that side and बाटे जी आसी इस point दे होते है ए दे होते है असी net force कर दढ़िया है ये साथी problem है तो it's very important question तो मैं तो नो इक discuss कराना question फे तो सी मन्नों अगे ले question कर के रखायो तो बाटे जी A दे होते हैं and charges आसी place कर लिया and then बाटे ये triangle बना लिए अग square square बना लाँगे जी दादा question है तो बाटे जी हून तुसी एदे बिच फंडा लगाओना बड़े इत्या आंदे नाल दे क्यो vectors use होनगे एदे बिच तो बाटे जी गल कर रहे हैं आसी A दे होते हैं जी दे होते हैं आसी force कर लिया उन्हों coat कर लाओ बिल्कुल इन्हों coat कर ले आसी इस दे होते हैं आसी बना मांगे vectors vectors दी जी जटी direction है O according to nature of charges होएगी अगर positive positive है दन outside अगर positive negative है inside ठीक है बड़े जी पंडा या रखना PPO PPO positive positive outside and positive जटा negative है उस दी direction बड़े जी जटी है O inside आएगी इस फंडे रिवेच So अगर positive negative charges है दन बड़े जी अंदर नुँआसी वेक्टर दी direction बनानी है इस वाली अपूपनी दिस दा पंड़े नौ एदे होते बड़े जी फोर्स ए लगा रहे है देखो एदे ते भी फोर्स ए लगा रहे है यत्ते बी ये लगा रहे है असी यत्ते कटनी है यत्ते वेक तो इनुआ पर लेखांगे force on A due to B तो ये लिखते है ना force on A due to B ये outside होगे बच्छे नाओ बड़े जी ये वाले जड़ा है negative है ये बड़े जी साधे कुल positive है तो जड़ा positive negative है ये बड़े जी obviously एक दूझे नूँ बड़े जी attract करने तो ए साधे कुल बड़े जी attract करने तो then direction inside आएगी this is P and I positive negative inside ये नू लेखांगे force on कीते लागरी है ए ले होते लागरी है कौन लगा रहे है C लगा रहे है तो F A C ए दो vector बने होना सी पटे इनी vector solve करांगे plus 1 सब नू पता अगर दो vectors होना विच कुछ angle theta होए स्पोस करो A and B are two vectors angle theta then what is the resultant resultant क्यों दा A square plus B square plus 2AB cos of theta under root तो आसी ये वाला funda use करांगे बिल्कुल दे आना देखो सब्तों पहला question जो भी है बना लो नू चार्जिस जथे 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 place आउनू place कर लो बटे जी जो जो दता उसनू code कर लो and then direction बनाओ and vectors नू solve कराना तो बटे जी इसनू मैं vectors नू solve करांगा कोई बच्चा इस angle ब ये वाला angle चाहिए अगर उक्वी बच्चा ये angle बता गया बले बले करा दाएंगे बोलो जी शाबाई what is this this is हानी बटे पूरा 180 ये बन गया 120 degree तो बेने बच्चो दो vectors कौन से बने ये देखो ये अलो बाला vector हमने इसे कहा FAB इस direction में और ये हमारा pinky pink pink और ये pinky pink pink आ गया force on A due to C ये इस direction में और बेटा जी यहाँ पी जो angle है this is equal to 120 degree कितना है 120 degree तो अभी आपने result and निकाल देना है FAB क्या है force on A due to B कूलम लो लगाओगे इस पे कूलम लो लगाओगे और इसका बेटे जी result and निकालना है तो मैं आपको hint देता हूँ आप मुझे question inbox करके बताना तो क्या होता है देखिए सबसे पहले FAB तो बच्चे FAB is equal to FAB is equal to पैटा जी force on A due to B क्या होता है formula के के होता है 451 by 454 not charge at A charge at B divided by AB का square यही formula होता है तो आपने यह के QA QB upon AB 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 ओके बच्चे तो यह आपने फंडा लगा दिया तो force किसके बरावर है देखो बटे जी यह K का value कितना है 9 into 10 is to power 9 QA QA is 10 micro coulum so you are given this QA is equal to plus 10 micro coulum QB is equal to बटा जी plus 5 micro coulum and बटे जी QC is equal to minus 10 micro coulum okay बच्चे now अब यह हमने given लिख लिया सभी side बरावर है that is AB equal to BC is equal to AC is equal to बटा जी कितना है 5 cm बच्चे और 5 cm को क्या लेखोगे 0.05 meter लेखोगे आप ठीक है तो इसकी value हम put कर देते हैं बटे magnitude put करना है plus minus की put करने QA QA का value है 10 micro coulum 10 into 10 पर minus 6 micro के coulum मना लिए into बटा जी QB 5 into 10 पर minus 6 बटा जी यहां पे magnitude लेए divided by AB 0.05 the whole square बच्चा square करना पूल जाना बटे जी अथे गलती हो जाना तो square जरूर करना है तो इस article force on A due to B यह calculate करनी है आपने और यह Newton में आ जाएगी ठीक है आपने calculate करनी है और यहां पे लिखनी है ठीक है अब force on A due to C बोलो क्या आएगा यहां पता सकता गोई ओ नहीं दा सदा बोलो शाबाज पटा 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 बोलो बटे यहां के QA QC अपन A C दा square तो that is equal to 9 into 10 raise to power 9 into QA कितना है 10 into 10 raise to power minus 6 QC कितना है 10 into 10 raise to power minus 6 upon 0.05 का square ठीक है इसको भी calculate करना है और calculate करके इसका answer आजाएगा आपका Newton में ठीक है बचे तो आपने पहले F A भी लिख लिया फिर F A C लिख लिया तो फिर आपकी दोनों की value आ जाएगी ठीक है अब दो vectors है F A भी निकाल लिया F A C निकाल लिया 120 उन में एंगल है तो बैटा जी आप ये formula लगा होगे हम लेखेंगे force on A F A का मतलब force on A अगर आपको numerical में B में दिया तो B में निकालो C में दिया C में निकालो किसी में भी आप force निकाल सकते हो मैं एक निकाल के बता रहा हूँ और फिर मैं आपको कोश्चन लूँगा आप दूसरे और तीसरे कोश्चन को निकालना ठीक है बच्चे अभी ध्यान से देखो F A is equal to बटाजी अंडरूट यह formula लगाना है ठीक है अंडरूट F A B जितने आप F A B निकालोगे उसका square कर दो ठीक है बच्चे प्लस F A C उसका square कर दो बच्चे और प्लस मेरे बच्चो F A B square प्लस F A C square प्लस 2 F A B F A C इंटो बटाजी चौस ओफ 120 तो यह बटाज फटा फट मुझे solve करो और बताओ मुझे कितना answer आज आएगा ठीक है बच्चे तो सूपर प्रिशन प्रिंसिपल डिसकस कर रहे हैं जी आज तो सूपर प्रिशन प्रिंसिपल दे विच साथे गोल पहला question है कि triangle है तिन चार्जिस पहले ने असी बटे दी उसनी net force कर दनी है ठीक है सब तो पहला तुसी मैंनू area ते कट के रखाओ net force अपना answer फिर मैंनू b ते कट के रखाओ याई दा question है एक question मैं तो अनू दे रहे हैं इस वीडियो नू ते आनाल देखो question देखो ठीक है बच्चे जी तो this is our first question on superposition principle ठीक है जी ओके dear students तो superposition दाई कि तुसी numerical समझे आप hopefully रहां समझे आ गया है ठीक है जी और मैं तानो ते इन questions दिनना बटे जी करन लई ते कुछ सक्रीम ते questions दोवाँगा तांके तुसी कार बैठ के practice कर लो ठीक है बच्चे तो question है बटे जी ए तेन charges ने plus 10, 5 and minus 10 similarly last question है आस question जी आसी A दे होते force कड़ी सी इस बार आसी बटे जी B दे होते force कड़नी है तो तुसी बटे B दे होते vectors बनोने हिंट मैं तो नो दे सकना है तो बटे जी plus plus ये किदर को होगा outside है inside ये बटा जी outside होगा ये होगी force on B due to C अनुन आप लेखांगे FBC ये तुसी बटे जी FBC कड़े लेनी है formula लगा के फिर बटे जी A negative ए positive attract करेगा तो बटे जी A जो है inside होगी तो that will be inside force on B due to C और बटे जी A वाला angle जड़ा है ओ सादे कुल 120 दा सेम question है करके रिखांगा मेनू बटे जी तुसी vector solve करने है simple question है इस time में सी कड़ांगे net force at बटे जी B ओके नाओ ए वाला question है इस question दे विच सादे कुल प्लस 10 micro coulum ए प्लस 10 micro coulum है ए बटे जी 20 micro coulum है ए माइनस 20 micro coulum है ए चार जिस तेन पाए ने and side है 2 cm यह नों मीटर चका नवर्ट कर लाना ठीक है बच्छे नाओ इत्थे भी तुसी force कर सागने हो ति मैं तुसी A दे उत्ते force कर तुसी A दे रखोनी है वेक्टर तुसी बनाओने है और नेट फोर्स तुसी है जड़ी ओ दस नहीं है कि दर नों होएगी और के ना मैगने चूड ओके नाओ ए थार्ड कुश्चन है जड़ा इस कुश्चन नों करूगा मैंनों वेरी गुड दमगा तो कुश्चन इस पेटाजी A B C D बैटा जी ये चार्जिस चार पड़े हुए है ये चार्जिस एक स्कुर दे उत्ते पहेने स्कुर दे जड़ा साइड है उसारा सेम होंदे ने तो बैटा जी 10-10-10 सेंटीमेटर दी साइड है एक स्कुर दी तो उस दे उत्ते चार पंच चार पंच दे बैटा जी साड़े क प्लस यह दोनों प्लस के हैं तो प्लस प्लस के हैं तो प्लस प्लस के दर नो होगा बटे जी आउटसाइड ए होएगी प्लस यह बढ़नों जाएगी यह बटे जी यह यह फॉर्स प्लस अरो देखोंगे क्या जणिया दो फॉर्स ने FOB and FOD another magnitude same आएगा क्योंकि बटे जी charges the pair frame है and बटे जी distance जड़ा है वो बिल्कुल same तो तो अनुपता होना चाहिएदा center तो लेके vertices the distance क्यों होंदा है यह होंदा बटे जी side divided by root 2 यह अपा कई वरी कर दें तो इस नो distance नो put करके तो अड़कुले सारिया forces आ जाणगी है and दे विच्टुसी की लिखना है दो vector FOB and FOD are equal and opposite they will cancel each other net force 0 हो जाएगी इसे तरह ही FOC FOA कड़ोंगे दोना दी direction opposite है यह भी बटे जी cancel each out हो जाणगी है तो net force at the center equal to 0 आ लाएगी बटे जी यह तोड़े answer आएगा ठीक है मट पूरा काल एक multiple दा fund है अगर कोई भी सारिकुल कोई भी बटे जी कोई पॉली नो मिल कोई भी सारिकुल है इस तरह दी जिस्टे बटे जी edges दे होटे जिस्टे वर्टेस दे होटे बटे जी सारिकुल same charges place होन या even number polygon होबे even number मिलो 4, 6, 8, 10 वाली polygon होबे उसते alternate charges same होन then net force at the center will always be 0 किसी भी polygon किसी भी polygon दे अगर बटे जी वर्टेस दे same charges place ने then ओधे center दे होटे हमेशा ही net force 0 आएगी objective दाफंद है अगर बटे जी आप 5, 5, 5, 5, 5 रख लिए center चेके नातर आएगा 0 दास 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 रख लिए center चेके नातर होगा 0 आएगा तो बटे जी एस article questions ने में हिट देते हैं तुसी करो inbox करो आज दे लिए नहीं बस तो एफ बड़ा important topic है करो वीडियो नो watch करो बटे जी ठीक है जी subscribe करो channel and अपना करे बठे time utilize करो ठीक है जी बिलकुल time waste नहीं करना बटे जी study करनी है तो stay at home, stay safe, thank you very much